आज हम आपके लिए Amritsar के अंदर एक 200 sq yard की कोठी लेके आए हैं। ये 5 BHK कोठी है और फुली furnished कोठी आपको मिलेगी। कोठी आइए आपको अंदर से दिखाते हैं। कोठी में एंटर करते ही सबसे पहले लॉबी एरिया है। लॉबी के अंदर आप देखिए प्रॉपर सिटिंग एरिया बनाया गया है। यहीं से स्टेयर के ऊपर फर्स्ट फ्लोर के लिए जा रही है। उसी के ऑपोजिट आप देखिए लिविंग रूम बनाया गया है। पूरे घर के अंदर आप देखिए कटनी मार्बल यूज़ किया गया है। प्रॉपर तरीके से देखिए लिविंग रूम के अंदर प्रॉपर कॉर्नर सोफ़ा सेट बनाया गया है। इसके अलावा देखिए विंडो के ऊपर प्रॉपर कर्टन लगाए गए हैं। डाउन सीलिंग का काम किया गया है। काफ़ी अच्छे तरीके से इस पूरे घर को डिज़ाइन किया गया है। ये घर आपको फुली furnished मिलेगा। इसके अंदर आप जो भी चीज़ देख रहे हैं, चाहे वो फर्नीचर है, कर्टन है या इसके अलावा कोई अदर आइटम है, वो सब आपको इसी के साथ इंक्लूड मिलेगी। लॉबी के अंदर भी प्रॉपर सीटिंग की स्पेस दी गई है। डबल हाइट का कटआउट बनाया गया है। ऊपर आप देखिए स्काई लाइट बनाया गया है। आइए अब आपको KITCHEN एरिया दिखाते हैं। काफ़ी अच्छी KITCHEN की स्पेस दी गई है। तकरीबन 10 फुट बाय 12 फुट की ये KITCHEN है। प्रॉपर तरीके से आप देखिए एल शेप का काउंटर लगाया गया है। काउंटर के ऊपर ग्रेनाइट मार्बल लगाया गया है। इसके अलावा पूरा वुड वर्क का काम कंप्लीट किया गया है। रोशनी और वेंटिलेशन के लिए विंडो दी गई है। KITCHEN के अंदर आप जितने भी अप्लायंसेस देख रहे हैं, चाहे चिमनी है, हॉब है, फ्रिज है, माइक्रोवेव है, ये सब इसी के साथ इंक्लूड है। इसके अलावा क्रॉकरी भी इंक्लूड है। आइए आपको ग्राउंड फ्लोर पर जो मास्टर बेडरूम है वो दिखाते हैं। काफ़ी अच्छे बड़े साइज़ का ये मास्टर बेडरूम है। प्रॉपर डाउन सीलिंग का काम किया गया है। Double bed with side table लगाया गया है। बेड के अपोजिट आप देखिए टीवी यूनिट बनाया गया है। काफ़ी अच्छा बेडरूम के लिए स्पेस दिया गया है। इसके अलावा आप देखिए डबल चेयर सिटिंग भी बनाई गई है। इस कमरे के अंदर डेढ़ टन का विंडो एसी लगाया गया है। ये पूरा furniture, TV, bed, side table, table lamp, AC सब इसके साथ इंक्लूड आपको मिलेगा। इसके साथ आप देखिए एक स्टोर एरिया दिया गया है। इसके अंदर फुल हाइट वार्डरोब बनाई गई है। क्लाइंट ने ये घर अपने रहने के लिए बनाया है। काफ़ी स्ट्रॉन्ग ये घर बनाया गया है और इसके अंदर आप देखिए इंटीरियर काफ़ी डिटेलिंग के साथ किया गया है। कटनी मार्बल आप देखिए प्रॉपर ग्रेन मैच करके लगाया गया है। इसी के साथ अटैच बाथरूम और ड्रेसर एरिया आपको वो भी दिखाते हैं।
ड्रेसर के लिए अलग से स्पेस दी गई है। प्रॉपर तरीके से इसके अंदर आप देखिए मिरर लगाया गया है और ग्लास शेल्फ लगाई गई है सामान रखने के लिए। बाथरूम के लिए आप देखिए एक पार्टीशन बनाया गया है। काफ़ी बड़ा ये बाथरूम है। प्रॉपर तरीके से वॉल फ्लोर टाइल लगाई गई है और पूरी बाथरूम की फिटिंग इंस्टॉल है। रोशनी वेंटिलेशन के लिए रोशनदान दिया गया है। बाथरूम के अंदर आप देखिए शावर पैनल भी लगाया गया है। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का ये पूरा घर है। काफ़ी अच्छी Prime Location पे अमृतसर में ये ऑप्शन आपको मिल जाएगी। आइए आपको सेकंड बेडरूम दिखाते हैं, जिसको as a dining cum bar area के अंदर कन्वर्ट किया गया है। सेंटर में आप देखिए डाइनिंग टेबल है, एट चेयर। प्रॉपर तरीके से डाउन सीलिंग का काम किया गया है। एक कॉर्नर पे आप देखिए बियर बार बनाई गई है। इसी के अलावा वॉल के ऊपर टीवी यूनिट लगाया गया है। और आप देखिए कॉर्नर में एल शेप का साइड टेबल बनाया गया है। काफ़ी अच्छे तरीके से इसका डिज़ाइन किया गया है। इस कमरे के अंदर आप जितना भी देख रहे हैं, क्रॉकरी हो गया, फिनिश हो गया, डाइनिंग टेबल हो गया, साइड टेबल हो गया, टीवी यूनिट हो गया, ये सब आपको इसी के साथ इंक्लूड मिलेगा। इस रूम को आप चाहें तो अपना बेडरूम बना सकते हैं। इसके साथ भी अटैच बाथरूम दिया गया है। काफ़ी अच्छे तरीके से वेल मेंटेन बाथरूम है। प्रॉपर तरीके से बाथरूम की फिटिंग इंस्टॉल है। पूरे घर का लेआउट काफ़ी अच्छे तरीके से बनाया गया है। इसके अलावा ग्राउंड फ्लोर पे एक डक्ट एरिया है जो काफ़ी बड़ा है। आइए आपको डक्ट एरिया भी दिखाते हैं। ये 200 sq yard का घर है। इसकी डायमेंशन फ्रंट 30 फुट और इसकी लंबाई 60 फुट है। आप डक्ट एरिया देखिए, 8 फुट बाय 15 फुट का ये डक्ट एरिया है। प्रॉपर तरीके से आप देखिए पूरे घर का वेंटिलेशन यहीं से है। सेफ्टी के लिए ऊपर जाल लगाया गया है। एक वॉश बेसिन यहाँ पे लगाया गया है। इस एरिया को एज ए वॉशिंग एरिया के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। बहुत ही सुंदर बढ़िया ये घर आपको मिल रहा है, fully furnished five BHK two hundred square yard के अंदर। अमृतसर के अंदर Prime Location पे ये प्रॉपर्टी है। हमारी दी इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, Unlock Super Property, और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, लाइक एंड शेयर कीजिए। इसी तरह की अच्छी इन्फॉर्मेशन हम लोग आपके लिए लेके आते रहते हैं। तीन फुट वाइड स्टेयरकेस है। प्रॉपर आप देखिए मार्बल लगाया गया है, स्टील की लेयरिंग लगाई गई है। फर्स्ट फ्लोर पर आप देखिए थ्री साइड पैसेज एरिया है। टॉप पे आप देखिए स्काईलाइट प्रॉपर डोम बनाया गया है।
काफ़ी अच्छे तरीके से इस पूरे घर को डिज़ाइन किया गया है। फर्स्ट फ्लोर पर तीन बेडरूम, अटैच बाथरूम, एक पूजा रूम और एक KITCHEN की स्पेस दी गई है। आइए आपको बेडरूम दिखाते हैं अब। इससे पहले आप कटआउट से नीचे का व्यू देखिए। कटआउट की वजह से आप घर के अंदर आपको ऐसा फील होगा कि ये पूरा डुप्लेक्स है। आइए आपको बेडरूम दिखाते हैं। बेडरूम को देखिए, ब्लू कलर की थीम के ऊपर बनाया गया है। काफ़ी अच्छी डाउन सीलिंग है, प्रॉपर डबल बेड लगाया गया है। रोशनी और वेंटिलेशन के लिए विंडो दी गई है। प्रॉपर तरीके से देखिए, सामने गेस्ट के लिए चेयर लगाई गई है। फ्लोर के ऊपर कटनी मार्बल लगाया गया है। इस रूम के साथ भी अटैच ड्रेसर एरिया है। प्रॉपर तरीके से देखिए, इसके अंदर फुल हाइट की वुडन वार्डरोब बनाई गई है। इस घर के अंदर आपको सिर्फ अपने कपड़े लेके आनी है। इस घर के अंदर आपको जो भी मटेरियल दिख रहा है, चाहे वो फर्नीचर है, एसी है, फिटिंग्स हैं, क्रॉकरी है, डाइनिंग टेबल है, ये सब इसके साथ इंक्लूड है। आइए आपको बाथरूम एरिया दिखाते हैं। बाथरूम से पहले ड्रेसर एरिया दिया गया है प्रॉपर। इसके अंदर आप देखिए Dressing टेबल बनाया गया है। वॉल के ऊपर आप देखिए प्रॉपर पैनलिंग की गई है। बाथरूम के लिए आप देखिए एक स्लाइडिंग डोर लगाया गया है, पार्टीशन। प्रॉपर तरीके से ब्लू थीम के ऊपर भी इस बाथरूम को बनाया गया है। दीवारों के ऊपर आप देखिए पेंटिंग लगाई गई है। शावर पैनल लगाया गया है। रोशनी और वेंटिलेशन के लिए रोशनदान दिया गया है। काफ़ी अच्छी वेल मेंटेन ये प्रॉपर्टी है और काफ़ी अच्छी Prime Location पे ये प्रॉपर्टी है। ऐसा मौका कभी-कभी मिलता है कि इस तरह की प्राइम प्रॉपर्टी विद फर्नीचर आपको मिल जाए। आइए आपको सेकंड बेडरूम दिखाते हैं। सेकंड बेडरूम के अंदर आप देखिए प्रॉपर डबल बेड लगाया गया है with side table. Down ceiling का काम किया गया है। इसके अंदर आप देखिए एक ड्रेसर Dressing टेबल है। इसके अलावा एक स्टील की अलमीरा है और प्रेस टेबल भी है। इस कमरे के साथ भी अटैच बाथरूम है। काफ़ी अच्छे तरीके से वेल मेंटेन ये बाथरूम है। पूरी ब्रांडेड कंपनी की फिटिंग लगाई गई है। पूरे घर के अंदर आप जितने भी चौखट दरवाजे देख रहे हैं सारे टीक वुड के बनाए गए हैं और प्रॉपर पॉलिश की गई है।
रोशनी वेंटिलेशन के लिए विंडो दी गई है। आइए आपको KITCHEN की स्पेस दिखाते हैं। KITCHEN को एज ए अभी स्टोर यूज़ किया जा रहा है, आप चाहें तो इसको प्रॉपर KITCHEN भी ट्रीट कर सकते हैं। रोशनी और वेंटिलेशन के लिए विंडो दी गई है, एल शेप का काउंटर लगाया गया है और डबल बोल का सिंक लगाया गया है। आइए अब आपको थर्ड बेडरूम की तरफ लेके चलते हैं। काफ़ी स्पेशियस ये पूरा घर है और काफ़ी अच्छे तरीके से इसका डिज़ाइन किया गया है। आप ये फर्स्ट फ्लोर पे थर्ड बेडरूम देखिए, फ्लोर के ऊपर वुडन फ्लोरिंग लगाई गई है, प्रॉपर डाउन सीलिंग का काम किया गया है। रोशनी वेंटिलेशन के लिए काफ़ी बड़ी विंडो दी गई है। इस रूम को अभी एज ए जिम रूम के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है और इसको अभी एज ए स्टोर की तरह ही इस्तेमाल किया जा रहा है, बट काफ़ी अच्छे तरीके से इसको बनाया गया है। इसके साथ भी अटैच ड्रेसर एरिया और बाथरूम की स्पेस दी गई है। इस स्पेस पे आप अपनी फुल हाइट की वार्डरोब बना सकते हैं। प्रॉपर बाथरूम बनाया गया है, पूरी बाथरूम की फिटिंग इंस्टॉल है। रोशनी वेंटिलेशन के लिए विंडो दी गई है। काफ़ी अच्छी प्राइम प्रॉपर्टी है ये। अगर आप इस प्रॉपर्टी को देखना चाहते हैं, विज़िट करना चाहते हो तो हमारे दिए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। आइए आपको पूजा रूम दिखाते हैं। प्रॉपर तरीके से काफ़ी अच्छी स्पेस पूजा रूम के लिए दी गई है। काफ़ी पीसफुल शांत ये एरिया है। रोशनी और वेंटिलेशन के लिए विंडो है और यहीं से एक रास्ता बाहर बालकनी की तरफ भी जाता है। स्टेयरकेस के नीचे की स्पेस को आप अपनी स्टोरेज के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रॉपर तीन फुट की वाइड स्टेयरकेस है, कटनी मार्बल लगाया गया है और स्टेनलेस स्टील की रेलिंग लगाई गई है। घर के अंदर इमरजेंसी के लिए इन्वर्टर लगाया गया है। ये सब कुछ आपको इसी के साथ इंक्लूड मिलेगा। ममटी के ऊपर स्टील का डोर लगाया गया है। आइए आपको टेरेस दिखाते हैं। टेरेस पे आप देखिए जो बैक साइड पे रूम है वो servant room है। इसके साथ अटैच एक बाथरूम भी है। स्काईलाइट को प्रॉपर देखिए कवर्ड किया गया है। पीछे डक्ट एरिया को भी प्रॉपर कवर्ड किया गया है। इसके अलावा आप देखिए छत के ऊपर फ्रंट ममटी के साथ भी एक स्टोरेज की स्पेस दी गई है। अगर ये आप कोठी देखना चाहते हैं, विजिट करना चाहते हैं, परचेज़ करना चाहते हैं तो हमारे दिए नंबर पर कांटेक्ट कीजिए। और अगर आप इसकी पूरी डिटेल जानना चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन के अंदर देखिए, उसके अंदर पूरी डिटेल दी गई है।
ये प्रॉपर्टी काफ़ी Prime Location Majitha road के ऊपर नगीना एवेन्यू के अंदर लोकेटेड है। मेन गेट से एंटर करते ही देखिए पार्किंग की स्पेस दी गई है। सेटबैक एरिया तकरीबन आठ से दस फुट का दिया गया है। उसके अंदर आप देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से गार्डन बनाया गया है। काफ़ी अच्छी वेल मेंटेन क्लाइंट के द्वारा ये कोठी बनाई गई है। काफ़ी ये मजबूत कोठी है, fully furnished कोठी 200 sq yard की 5 BHK आपको अंदर मिल जाएगी, वो भी Prime Location Amritsar के अंदर। अगर आप इसको देखना चाहते हैं, आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो जल्दी से हमें कॉल कीजिए। Amritsar के अंदर अगर आप कोई प्रॉपर्टी सेल परचेज़ कर रहे हैं और आपको हमारी हेल्प की ज़रूरत है तो आप हमारे से कांटेक्ट कर सकते हैं, हम लोग आपकी प्रॉपर हेल्प करेंगे। इसके अलावा आपका कोई क्वेश्चन हो तो वो भी आप हमारे से बात कर सकते हैं। Thank you for watching my video.